नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। आपको याद होगा कि हम लोग एग्जाम 2023 के तहत विद्युत आवेश एवं क्षेत्र की बात कर रहे हैं। यहाँ हम लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस करना चालू किया था। गाउस प्रमेय से जुड़े हुए साढ़े पाँच अंक के दीर्घ होते हुए प्रश्नों के बारे में हम एक एक करके चर्चा कर रहे हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हम लोगों ने विभिन्न परिस्थितियों के लिए जो है अलग अलग वीडियो बना रखे हैं, जहाँ पर हम लोगों ने इन प्रश्नों के उत्तर जो है डिस्कस किए हुए हैं। अब हमारा काम क्या है, अब अगला जो प्रश्न है यहाँ देखिए 2020 में जो है पूछा गया एक प्रश्न है। इस प्रश्न के बारे में जो है हम फिर से चर्चा करेंगे। यहाँ पर एक काम इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने गाउस प्रमेय का जो स्टेटमेंट है, गाउस प्रमेय का जो स्टेटमेंट है वो क्या है कि यहाँ पर पहले फ्लक्स के बारे में बात कर लेते हैं। फ्लक्स क्या होता है, ई डॉट डी एस होता है, फ्लक्स बराबर ई डॉट डी एस होता है। और उसके बाद में गाउस ने कहा था कि कुल मिला के गुजरने वाला फ्लक्स जो है वो close integral of E dot D S ये किसके बराबर होता है, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट के बराबर होता है। और अब इन्होंने जो है ये बता दिया है कि ये रिजल्ट है, आपको इसको सिद्ध करना है, मतलब हमको गाउस का प्रमेय सिद्ध करना है। और उसके बाद में जो है इस प्रमेय का नाम भी लिखिए, और यदि आवेश बंद पृष्ठ के बाहर हो तो वैद्युत फ्लक्स का मान कितना होगा। हम लोगों ने इसमें से ज़्यादातर चीज़ें डिस्कस की हुई हैं, तो अब हम क्या करेंगे ये देखते हैं। देखिए अब हम जो है सबसे पहले एक बिंदु आवेश ले लेते हैं। हम लोगों ने एक बिंदु आवेश ले लिया, माना कि बिंदु आवेश में हम लोगों ने आवेश Q दिया हुआ है। इस Q आवेश के बाद में जो है हम इससे R दूरी पर स्थित <coughs> इससे R दूरी पर स्थित किसी बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की गणना करेंगे। तो ये विद्युत क्षेत्र P पर जो विद्युत क्षेत्र होगा इसको हम आ, कूलम के नियम से निकालेंगे तो E का मान होता है एक one by four pi epsilon naught, और यहाँ पर जो है इसका मान हो जाएगा क्यू बटा आर का वर्ग। अब <coughs> यहाँ से जो है हमको क्या करना है कि यहाँ से हमको वापस गाउस के प्रमेय तक जाना है। तो हम लोगों ने मान लिया कि हम एक ऐसे पृष्ठ की कल्पना करते हैं जो आकार में कैसा हो, आकार में गोलाकार हो, और इस गोलाकार में जो है विद्युत फ्लक्स की गणना करने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो अब हम बताएंगे कि अगर ये क्षेत्र जो है गोलाकार, गोलाकार पृष्ठ के लिए, गोलाकार पृष्ठ के लिए ठीक है। अब ये गोलाकार पृष्ठ के लिए जो है क्षेत्रफल क्या होगा, तो क्षेत्रफल गोले का होता है फोर पाई आर का वर्ग। फिर हम बात करेंगे कि फ्लक्स, विद्युत फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स बराबर ई डॉट डी एस। अब हमें फ्लक्स की गणना करनी है तो हम ई का मान यहाँ से उठा लेंगे। ई का मान हम लोगों ने यहाँ से उठाया तो हमको मिलेगा one by four pi epsilon naught और यहाँ पर हो जाएगा क्यू बटा <coughs> आर का वर्ग और यहाँ गुणा कर देंगे। कुल मिला के जो क्षेत्रफल है वो कितना है, तो कुल क्षेत्रफल जो है हमारा फोर पाई, फोर पाई आर का वर्ग है। अब इसमें से जो जो चीज़ें हमसे कट रही हैं हम वो सबसे पहले काटेंगे। तो यहाँ आप देखिए आर का वर्ग और ये वाला आर का वर्ग कट गया, यहाँ से फोर पाई और यहाँ से फोर पाई कट गया और हमको कुल मिला के विद्युत फ्लक्स का मान कितना मिल गया, विद्युत फ्लक्स बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट. ये ही स्टेटमेंट था, हमको जो है रिवर्स जाना था। हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने कूलम का नियम लगाया और विद्युत क्षेत्र निकाला। फिर हम लोगों ने एक गोलाकार पृष्ठ की जो है कल्पना की जिसका कुल मिला के क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर होता है। फिर हम लोगों ने इन दोनों जानकारियों को मिलाकर विद्युत फ्लक्स निकाला और ये विद्युत फ्लक्स निकालने से हमको जो है क्या मिला, अब आप बताएंगे कि किसी भी बंद पृष्ठ के अंदर रखे हुए कुल आवेश के द्वारा उत्पन्न विद्युत फ्लक्स का मान क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट के बराबर होता है और यह कथन गाउस का प्रमेय कहलाता है। अगली बात यह है कि हमसे यह पूछा जा रहा है कि यदि आवेश बंद पृष्ठ के बाहर हो तो वैद्युत फ्लक्स का मान कितना होगा, तो इसका उत्तर होता है कि यदि आवेश बंद पृष्ठ के बाहर हो तो हमको उसकी गणना नहीं करनी है। वैद्युत फ्लक्स का मान हमेशा हमारे बंद पृष्ठ के अंदर के आवेशों के सदिश मतलब रैखिक योग के बराबर होता है, इसमें जो है बाह्य आवेश का कोई भी योगदान नहीं होता। तो इस तरीके से जो है हम लोगों ने 2020 में पूछे गए ए बी सी तीनों सेट के जो है एक प्रश्न का जो है हल निकाला। अब जो है अगला प्रश्न हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ में, आपको हर एक दिन हर एक घंटे एक नया अपडेट मिलता है, आप नई चीज़ें सीखते हैं और जानते हैं कि किस प्रकार से हम ज़्यादा से ज़्यादा अंक जुटा पाएंगे अपने boardexam के लिए।